एक डिपपे में दो द्रबों एक था B के मिश्रण 7 अनपाच 5 के अनपाच में हैं जब 9 अनपाच निकाला गया और डिपपे को B से भरतिया गया तो A और B का अनपाच 7 अनपाच 9 हो गया मूलता डिपपे में द्रब A की मात्रा कितने लिटर थी तो हम लिखेंगे दो द्रब A और B हमारे दो द्रब हैं जिनका अनपाच कितना है साथ अनपाच 5 है जब इसमें 9 अनपाच 9 अनपाच 9 हो गया यानि कि 9 क्या है 9 लिटर द्रब B डाला गया तो जब हम डाल लाए हैं द्रब B तो हमें द्रब A सेम करना पड़ेगा लेकिन यहाँ पर द्रब A सेम है तो हम देखेंगे हमने बड़ा डाला क्या है 9 लिटर द्रब तो 9 की तो लना हम किस से करेंगे हम देखेंगे कि ब्रद्धी कितने की ओर ये 5 से कितने की ओर ये 9 हो रहा है ब्रद्धी कितने की ओर ये 4 की और जब मिश्रण निकालकर उसमें कोई द्रब भरा जाता है तो हम नीचे वाला क्वांटिटी लेते हैं इसका एडिशन करेंगे 9 साथ 16 तोног हम सोला से मुटिप्लाई कर देंगे 4 च्वक्त 16 यंहीं कि 9 च्वक 56 तो कह रहा है कि द्रब एगी मात्रा हमें निकाल जहें तो हाक है तोटल मिश्रण हमारा है तोटाल में से 6 च्वक्त 37 को हम किस से डिवाइट करेंगे? टूटल से, मिश्राण से, 7 अपाच का एट करेंगे, तो क्या हो जाएगा? 12, और निकालनी किस की है? हमें एक ही, एक ही मात्रा कितनी है? 7, तो 7 से मल्टिप्लाइए कर देंगे, तो 12 तियां, 36, यानि की 3 क्रॉस 7, यानि की 21 लिटर, यानि की ऑप्शन हमारा सी इस राइट ऑप्शन हो जाएगा?